इस कहानी को सुनने के बाद आप जिन्दगी में जीना सीख जाओगे और अपने मार्ग से भटकोगे नहीं। एक बार स्वामी जी अपने आश्रम में एक छोटे पालतू कुट्टे के साथ टहल रहे थे। तभी अचानक एक युवक उनके आश्रम में आया और उनके पैरों में जुक गया और कहने लगा सुआमी जी मैं अपनी जिन्दगी से बड़ा परिशान हूँ। मैं प्रति दिन पुरुशार्थ करता हूँ लेकिन आज तक मैं सफलता प्राप्त नहीं कर पाया। पता नहीं इश्वर ने मेरे भाग्य में क्या लिखा है जो इतना परहा लिखा होने के बावजूद भी मैं नाकाम्याब हूँ। युवक की परिशानी को विवेका नंद जी तुरंत समझ गए। उन्होंने युवक से कहा भाई थोड़ा मेरे इस कुट्टे को कही दूर तक सैर करा दो उसके बाद मैं तुम्हारे प्रश्णों का उत्तर दूँगा। उनकी इस बाद पर युवक को थोड़ा अजीब लगा लेकिन दोबारा उसने कोई प्रश्ण नहीं किया और कुट्टे को दोड़ते हुए आगे निकल पड़ा। बहुत देर तक कुट्टे को सैर कराने के पश्चात जब युवक आश्रम में पहुँचा तो उन्होंने देखा कि युवक के चहरे पर अभी भी तेज है लेकिन वह छोटा कुट्टा धकान से जोर-जोर से हाफ रहा था। रास्ते में मिलने वाले सारे जानवरों के आगे पीछे दोड़ रहा था। इसलिए एक जैसी दूरी तये करने के बावजूद भी यह इतना ठक गया। तब विवेका नंद जी ने कहा भाई, तुम्हारे प्रशनों का उत्तर भी तो यही है। तुम्हारा लक्ष तुम्हा तुष्ट हो गया और अपनी गलती को सुधारने में लग गया। दोस्तों, क्या आपको नहीं लगता? आज हम भी इसी कहानी के कुत्ते के समान दूसरों को फॉलो करने में लगे हुए है। आपका मित्र फैशन डिजाइनर है तो आप भी वही बनना चाहते हैं। भले ही उ के पिछे पूरे लगन से लग जाए।